नमस्कार दोस्तों, एमपी 10वीं 12वीं पूरक रिजल्ट 2023 को लेकर सबसे बड़ी अपडेट, ऑफिशियल अपडेट आ चुकी है। और मैंने पहले कहा था कि आपको लगातार ऑफिशियल अपडेट मिलती रहेगी। एमपी बोर्ड की तरफ से जो भी महत्वपूर्ण अपडेट आएगी, यानी कि 10वीं और 12वीं सप्लीमेंट्री रिजल्ट 28 अगस्त को जारी किया जाएगा। इंतजार खत्म हो चुका है। आज की सबसे बड़ी खबर आज के न्यूज़पेपर की आपको पूरी डिटेल से बताने वाला हूँ कि क्या अपडेट आई है सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर। तो आइए बात करते हैं, सबसे पहले अपडेट के बारे में जानते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये है आज की सबसे बड़ी अपडेट। जो भी नए स्टूडेंट है, पुराने स्टूडेंट है, वीडियो को लाइक कर लेना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइस हम बात करते हैं यहाँ पे कि सप्लीमेंट्री बारहवीं की सप्लीमेंट्री परीक्षा का परिणाम रिजल्ट अभी तक घोषित नहीं किया गया, ना ही दसवीं का रिजल्ट अभी तक घोषित किया गया। दसवीं और बारहवीं का सप्लीमेंट्री का परीक्षा परिणाम अभी तक जारी नहीं किया गया, तो कब तक जारी होगा ये भी डेट आ चुकी है। इसमें मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल मासिम ने अब तक हायर सेकेंडरी यानी कि बारहवीं की सप्लीमेंट्री का रिजल्ट घोषित नहीं किया गया। नया सत्र शुरू हुए डेढ़ महीने से ज़्यादा समय बीत चुका है। लगभग दसवीं का भी यहाँ पे आपका उसी टाइम पे आने वाला है जिस टाइम पे बारहवीं का रिजल्ट आएगा। ऐसे में सप्लीमेंट्री वाले छात्रों को काफ़ी कोर्स छूट गया है। हायर सेकेंडरी में एक लाख से ज़्यादा छात्रों की सप्लीमेंट्री आई थी। इधर उच्च शिक्षा विभाग के अधिकारियों ने बताया कि जिन छात्रों का कोर्स अधूरा है उनकी अलग से क्लास लगाकर पूरा किया जाएगा। जो भी छात्र सप्लीमेंट्री आए उनका अदरवाइज कोर्स अधूरा रह जाता है तो उनकी क्लास अलग से लगाकर उनका पूरा किया जाएगा कोर्स। एमपी बोर्ड इस महीने के अंत तक हायर सेकेंडरी का परीक्षा परिणाम जारी कर सकता है। यानी कि एक सबसे महत्वपूर्ण अपडेट जो लगातार आप इंतजार कर रहे थे, जो अपडेट के लिए हायर सेकेंडरी यानी कि बारहवीं क्लास का जो परीक्षा का परिणाम है इसी मंथ के लास्ट तक लगभग 28 अगस्त तक आप लोगों के रिजल्ट डिक्लेयर होने वाले हैं। दसवीं के भी एक साथ ही जारी किए जाएंगे। दसवीं और बारहवीं का दोनों का एक साथ रिजल्ट डिक्लेयर होने वाला है। तो 28 अगस्त को रिजल्ट आने, जो छात्र एक विषय में फेल हुए थे उन्हें पूरक मिली थी। उधर उच्च शिक्षा विभाग द्वारा पांचवें राउंड की कॉलेज लेवल काउंसलिंग आयोजित की की जा रही है। इसके तहत सरकारी और प्राइवेट कॉलेजों में संचालित बीए, बीएससी, बीकॉम आदि यूजी कोर्स में एडमिशन के लिए मंगलवार को सीट अलॉटमेंट लिस्ट जारी की जाएगी। इसके अनुसार चयनित छात्र 26 अगस्त तक फीस जमा करा सकेंगे। विभाग ने अगले राउंड शेड्यूल भी जारी नहीं किया। ऐसे में बारहवीं की सप्लीमेंट्री परीक्षा नहीं आने के कारण कई छात्र एडमिशन प्रक्रिया में शामिल नहीं हो सकेंगे। तो ये बड़ी दुखद भी खबर खबर है कि कई छात्र अभी परीक्षा में यानी कि एडमिशन में भाग नहीं ले पाएंगे, बट हो सकता है आपके लिए डेट बढ़ने वाली है, तो आप बिल्कुल नो टेंशन रहिए। तो दसवीं और बारहवीं का जो सप्लीमेंट्री का परीक्षा का परिणाम को लेकर आज की महत्वपूर्ण अपडेट है, इसी महीने के लास्ट तक जारी कर दिया जाएगा। यानी कि 28 अगस्त तक आपके रिजल्ट डिक्लेयर होने वाले हैं 28 अगस्त के आसपास। और जो भी महत्वपूर्ण अपडेट आएगी लगातार आपको मिलते रहेगी और जैसे रिजल्ट जारी होगा सबसे पहले अपडेट आपको मिलेगी। ओके, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।